मंत्री तलसानी श्रीनिवास यादव ने कहा कि टैंक बंड पर गणेश प्रतिमा के विसर्जन के लिए भले ही सभी इंतजाम कर लिए गए हों, लेकिन उन्हें समझ नहीं आ रहा है कि वे धरना क्यों दे रहे हैं। उन्होंने कहा कि हम पिछले कुछ समय से कहते आ रहे हैं कि प्लास्टर ऑफ पेरिस की मूर्तियों की जगह मिट्टी की बनी मूर्तियों को विसर्जित किया जाएगा। मंत्री ने कहा कि सभी विभागों के अधिकारियों ने प्रतिमा विसर्जन के लिए टैंक बंड पर व्यवस्था की है। उन्होंने कहा कि वे धरना और आंदोलन कर हैदराबाद के लोगों को डराने और भ्रमित करने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने अपना गुस्सा जाहिर किया कि वह अधिकारियों का मनोबल गिराने के लिए बोल रहे हैं। उन्होंने कहा कि कर्नाटका राज्य में केवल आठ फीट की गणेश मूर्तियों की अनुमति है। मंत्री तलसानी श्रीनिवास यादव ने पूछा कि पीओपी गणेश मूर्तियों को टैंक बंड में विसर्जित नहीं करने के लिए किसने कहा? अगर आप हिंदू हैं तो हम कौन हैं? उसने पूछा। उन्होंने कहा कि खैरताबाद के गणेश राज्य सरकार के निर्देश पर ही मिट्टी के बने हैं। तलसानी ने देवताओं को भी राजनीति में नहीं घसीटने को कहा। मंत्री हरीश राव ने कहा कि तेलंगाना के लिए कालेश्वरम परियोजना प्राणेश्वरम है। उन्होंने सुझाव दिया कि राज्य के किसानों को यासंगी में पर्याप्त सिंचाई का पानी दिया जाएगा और केंद्र को यासंगी की फसल खरीदने के लिए तैयार रहना चाहिए। हरीश राव ने कहा कि कालेश्वरम परियोजना के पंप हाउसों की मरम्मत का काम पूरा होने की खबर तेलंगाना के किसानों और लोगों के लिए खुशी की बात है। उन्होंने विपक्षी दलों के प्रति संवेदना व्यक्त की। इसी महीने अन्नाराम ने खुलासा किया कि अगले महीने के अंत तक मेदिगड्डा पंप हाउस के मोटरों फिर से काम करना शुरू कर देंगी। उन्होंने कहा कि सरकार इन मरम्मतों पर एक रुपए भी खर्च नहीं कर रही है और एजेंसी के फंड से मरम्मत का काम किया जा रहा है। मंत्री हरीश राव ने राज्य के गोदावरी जलग्रहण क्षेत्र में बाढ़ पर विधान परिषद में अल्पकालिक चर्चा का जवाब दे रहे थे और कहा कि गोदावरी नदी ने इतने बड़े पैमाने पर बाढ़ का इतिहास पहले कभी नहीं था। अगर आप नहीं चाहते कि सीएम केसीआर मेरे चेहरे को देखें तो सार्वजनिक रूप से कहें। बीजेपी विधायक एटला राजेंद्र ने उन्हें सार्वजनिक क्षेत्र में बसने की चुनौती दी। वह पहले ही आपके पास आ चुके हैं और आपको प्रतिस्पर्धा करने के लिए चुनौती दे चुके हैं। उन्होंने धमकी से डरने की बात कही। ईटला ने साफ कर दिया कि वह मरने के लिए तैयार है, लेकिन समझौता करने का कोई मतलब नहीं है। सीएम केसीआर मेरे चेहरे को देखें तो सार्वजनिक रूप से कहें। बीजेपी विधायक एटला राजेंद्र ने उन्हें सार्वजनिक क्षेत्र में बसने की चुनौती दी। वह पहले ही आपके पास आ चुके हैं और आपको प्रतिस्पर्धा करने के लिए चुनौती दे चुके हैं। उन्होंने धमकी से डरने की बात कही। ईटला ने साफ कर दिया कि वह मरने के लिए तैयार है, लेकिन समझौता करने का कोई मतलब नहीं है। क्या आप संवैधानिक पद पर रहते हुए राजनीति की आलोचना करते हैं? भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बंडी संजय ने विधानसभा अध्यक्ष पोचारम श्रीनिवास रेड्डी पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने मांग की कि इस संबंध में रिसीवर के खिलाफ कार्रवाई की जाए।
बंडी संजय ने पार्टी के प्रदेश कार्यालय में पार्टी के नवनियुक्त संसद संयोजकों, संयुक्त संयोजकों एवं जिला प्रभारियों के साथ बैठक की। उन्होंने कहा कि सीएम केसीआर सिर्फ बीजेपी को देखकर कांप रहे हैं। वे इस बात से नाराज थे कि वे सार्वजनिक मुद्दों पर चर्चा किए बिना साजिश कर रहे थे। बंडी संजय ने स्पष्ट किया कि जो भी मामला है उसे पब्लिक डोमेन में सुलझाया जाएगा। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और संगारेड्डी विधायक जग्गा रेड्डी ने सनसनीखेज ऐलान कर दिया है कि वह अगला चुनाव नहीं लड़ेंगे। जग्गा रेड्डी ने स्पष्ट किया कि उनकी जगह संगारेड्डी का एक कार्यकर्ता चुनाव लड़ेगा। उन्होंने कहा कि अगर पार्टी के लोग नहीं चाहते कि कोई कार्यकर्ता चुनाव लड़े तो वह अपनी पत्नी निर्मला को मैदान में उतारेंगे। जग्गा रेड्डी ने बताया कि वह 2028 का चुनाव लड़ेंगे। गणेश विसर्जन पर राज्य सरकार के रुख के विरोध में भाजपा नेताओं ने अंबरपेट चौराहे पर धरना दिया। हुसैन ने कहा कि सरकार विनायक के विसर्जन की व्यवस्था सागर में करे। विसर्जन पर स्पष्ट रुख की मांग की गई। कार्यक्रम में मध्य जिला भाजपा अध्यक्ष गौतम राव और बाग अंबरपेट पार्षद पद्मा वेंकट रेड्डी मौजूद थे। जुबली हिल्स प्रभारी कृष्णा गौड़ सहित अन्य संभाग के नेताओं एवं कार्यकर्ताओं ने भाग लिया। हुसैन सागर में गणेश विसर्जन की अनुमति की मांग को लेकर बजरंग दल और विहिप के नेताओं ने कुकटपल्ली वाई जंक्शन पर आंदोलन शुरू कर दिया। उन्होंने नेशनल हाईवे पर धरना प्रदर्शन किया। दुइया ने कहा कि गणेश विसर्जन के लिए न्यूनतम सुविधाएं देना सरकार की जिम्मेदारी है और अगर सरकार सुविधाएं नहीं देती है तो अन्य समुदाय के पक्ष में कदम उठाकर हिंदुओं के साथ अन्याय कर रही है। कुकटपल्ली पुलिस प्रदर्शनकारियों को थाने ले गई। सरकार शहर में विनायक विसर्जन की व्यवस्था कर रही है। Hyderabad metropolitan development corporation HMDA ने पहले ही एनटीआर मार्ग पर आठ क्रेन और नेकलेस रोड पर मिट्टी की मूर्तियों के लिए चार क्रेन की व्यवस्था की है। पिछले कुछ दिनों से टैंक बंड पर गणेश प्रतिमाओं के विसर्जन को लेकर चल रहे उत्साह को खत्म करते हुए जीएचएमसी टैंक बंड पर भी विसर्जन करने की व्यवस्था कर रही है। उसी के तहत टैंक बंड पर 10 क्रेन उपलब्ध कराई जा रही है। हालांकि राज्य सरकार की ओर से अभी टैंक बंड पर विसर्जन करने को लेकर कोई आधिकारिक घोषणा नहीं हुई है। भाग्यनगर गणेश उत्सव समिति के आयोजक पिछले कुछ दिनों से मांग कर रहे हैं कि टैंक बंड के पर क्रेन लगाई जाए। रविंद्र भारती में भक्ति भजन गीत और कोलाटम का भव्य प्रदर्शन किया गया। भजन भारती के तत्वावधान में आयोजित इन प्रतियोगिताओं में सर्वश्रेष्ठ भजन करने वालों को पुरस्कार दिए गए। भजन भारती अध्यक्ष एवं संघ सेवक दुर्गा राव ने कहा कि यह कार्यक्रम भारत में भजन संस्कृति को बचाने के इरादे से शुरू किया गया था। उन्होंने कहा कि उनका मुख्य उद्देश्य युवाओं को पश्चिमी सांस्कृतिक से बचाना और हमारी महान सांस्कृतिक परंपराओं को संरक्षित करना है। भाग लेने वाले 8000 कलाकारों में से सर्वश्रेष्ठ कलाकारों का चयन किया गया और पुरस्कार प्रदान किए गए। महिलाओं के लिए आयोजित इन प्रतियोगिताओं में उम्र के हिसाब से पुरस्कारों को चार श्रेणियों में बांटा गया।
आरजेआर हर्बल अस्पताल 150 वर्षों से हर्बल उपचार प्रदान कर रहा है। नई शाखा एस रावनगर में एक और नई शाखा खोली गई है। पुरानी बीमारियों जैसे सोराइसिस, अस्थमा, घुटने के दर्द, थायराइड और मधुमेह के लिए हर्बल उपचार प्रदान करता है। तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, पौंडीचेरी और तमिलनाडु राज्यों में छिहत्तर शाखाएं हैं। हाल ही में एस रामनगर में सतहत्तर शाखाएं शुरू हुई है। उद्घाटन समारोह में डॉक्टर माधवी, लावण्या, निकिता रेड्डी, रम्या और विविन ने भाग लिया।
The new branch in AS uh, Rao Nagar. So actually our branch is in uh, Hyderabad. It is going successfully. So there the people are giving good response also. So that we have planned to open the new branch in AS Rao Nagar. So I think here the people will get more benefit because our medicines are working very good. And uh, normally we are treating the condition like all type of disease we are here we are treating by using our herbal medicines. So again we are planning to put more branches in Telangana.
शहर में पुलिस की हिंसा दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। पुलिस का रवैया दोस्ताना पुलिस शब्द के प्रति सही लगता है। ऐसा ही एक वाकया पुराने शहर में हुआ। पीजलबंडा एक्स रोड पर फूल की दुकान बंद हो रही थी तो कंचनबाग पुलिस आई और जबरन दुकान खोली। फोटो खींचकर मामला दर्ज किया। दुकान मालिक ने शिकायत की। पीड़िता ने आरोप लगाया कि जब उसने कंचनबाग पुलिस से पूछा कि जब वह समय से जा रहा था तो उसने मामला क्यों दर्ज किया, पुलिस ने ज्यादा बात करने पर उसे जेल भेजने की धमकी दी। अंबरपेट अली कैफे चौक से पुलिस ने एक किलो 20 ग्राम गांजा जब्त किया। गांजा ले जाने की सूचना के आधार पर हाईटेक सिटी के दो व्यक्तियों पर छापा मारा और उनके पास से गांजा जब्त किया गया। पुलिस ने बताया कि यह गांजा छोटे पैकेट में बेचा जाता है। गिरफ्तार किए गए दोनों लोगों को थाने ले जाया गया है और मामला दर्ज कर जांच की जा रही है। पुलिस ने लोगों से अपील की है कि वे अपने आसपास किसी भी संदिग्ध व्यक्ति की सूचना दें। देश में कोरोना की गंभीरता दिन ब दिन कम होती जा रही है। पिछले 24 घंटों में 3.21 लाख लोगों की कोविड जांच की गई और पाँच हजार तीन सौ उनासी लोग पॉजिटिव पाए गए। वहीं सात हजार चौरानवे लोग कोरोना से ठीक हो चुके हैं। देश भर में सतासी लोगों की मौत हो चुकी है। कई दिनों पहली बार सक्रिय मामले की संख्या पचास हजार से नीचे आई है। वर्तमान में देश में पचास हजार पाँच सौ चौरानवे सक्रिय मामले हैं। वर्तमान में देश में दैनिक सकारात्मकता दर एक दशमलव सड़सठ प्रतिशत, सक्रिय दर शून्य दशमलव ग्यारह प्रतिशत, स्वस्थ होने की दर अठानवे दशमलव सत्तर प्रतिशत और मृत्यु दर एक दशमलव उन्नीस प्रतिशत है। शहर के कई हिस्सों में बारिश हो रही है। बारिश के कारण सड़क पर वाहन चालकों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। कई इलाकों में पानी भर गया है। Banjara Hills, Khairatabad, Jubilee Hills, Panjagutta, Nampally, Madhapur और कुकटपल्ली इलाकों में बारिश हुई।
मौसम विभाग ने खुलासा किया है कि अगले तीन दिनों तक तेलंगाना राज्य में गरज के साथ भारी बारिश और बिजली गिरने की संभावना है। छत्तीसगढ़ से कल उत्तर दक्षिण ट्रफ रेखा आज कमजोर हो गई है। बंगाल की पूर्व मध्य खाड़ी के आसपास दक्षिण पूर्वी बंगाल की खाड़ी में एक आविदकता होती है और औसत समुद्र तल से 5.8 किलोमीटर की ऊंची तक जारी रहती है। इस अवधि के प्रभाव से 24 घंटे में पश्चिम मध्य बंगाल की खाड़ी में निम्न दबाव बनने की संभावना है। इसने सुझाव दिया कि लोगों को सतर्क रहना चाहिए।